नमस्कार, Mausam Station में आपका स्वागत है। Mausam Station के इस खास बुलेटिन में हम आपको बताएँगे कि किस तरीके से वेस्टर्न डिस्टरबेंस दस्तक दे चुका है और इसकी वजह से किन-किन जगहों पर भारी बर्फबारी का अंदेशा है और इसी के साथ मैदानी इलाकों की अगर हम बात करें तो कहां-कहां होने जा रही है बारिश। लेकिन इन सबसे पहले अपने सभी दर्शकों से हमारा निवेदन है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो आइए शुरू करते हैं कैसा है मौसम का हाल। तो यहाँ सबसे पहले नजर डालते हैं सैटेलाइट इमेजरी पर। ताजा सैटेलाइट इमेजरी में क्या दिख रहा है? ताजा सैटेलाइट इमेजरी आप देखिए किस तरीके से उत्तर पश्चिम भारत का हिमालयी क्षेत्र पूरी तरीके से बादलों से घिर गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से लद्दाख के इलाके में घने बादल आ चुके हैं और इसी के साथ कश्मीर घाटी की अगर हम बात करते हैं तो कश्मीर घाटी में जबरदस्त तरीके से मौसम बदल गया है। ये देखिए किस तरीके से घने बादल हैं, जबरदस्त घने बादल हैं यहाँ पर। और इसी के साथ कश्मीर से लगा हुआ जो इलाका है हिमाचल प्रदेश का, वहाँ पर भी घने बादल आ चुके हैं। पूरे के पूरे हिमाचल प्रदेश में घने बादलों ने डेरा डाल लिया है और उसी से लगा हुआ पंजाब, पंजाब में देखिए किस तरीके से मौसम बदल गया है और पंजाब से लगा हुआ जो हरियाणा का इलाका है वहाँ पर भी बादलों ने अपनी चहलकदमी बढ़ा दी है, यानी मौसम जबरदस्त तरीके से बदलने जा रहा है। यहाँ आप देख सकते हैं कि एक खास तरीके का पैटर्न है जो नजर आ रहा है। ये वेस्टर्न डिस्टरबेंस है, ये वेस्टर्न डिस्टरबेंस के बादल हैं और एक पूरा का पूरा फ्रंट आगे बढ़ता हुआ, और इसकी वजह से हम कह सकते हैं कि उत्तर पश्चिम भारत के एक बड़े इलाके में मौसम बदलने जा रहा है। दिल्ली एनसीआर की अगर हम बात करें तो दिल्ली एनसीआर में झमाझम बारिश होने का अनुमान है। साथ ही साथ यहाँ पर उत्तराखंड में भी मौसम पूरी तरीके से बदल जाएगा। कई इलाकों में मौसम बदलना शुरू हो चुका है और ये स्थिति लगातार बदलती हुई है। यहाँ पर जो स्थिति है उसको अगर हम दूसरे तरीके से देखें कि बादलों की ऊंचाई कितनी है, किस तरीके से जबरदस्त तरीके से नमी पहुँच रही है, अगर हम उसकी बात करें तो आइए एक और मैप आपको हम दिखाते हैं कि किस तरीके से बादलों की जो ऊंचाई है वो कितनी है। चलिए यहाँ पर हम उसकी बात भी करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस, इस मैप की एक सबसे बड़ी खासियत है। इस मैप में आप देख सकते हैं अलग तरीके के रंग हैं। अलग तरीके के रंग इसलिए हैं क्योंकि यहाँ पर जो माइनस सिक्सटी यानी ये क्लाउड के टॉप की बात करता है, माइनस सिक्सटी तक जो है तापमान जा रहे हैं। ये देखिए माइनस फोर्टी, माइनस फोर्टी यानी जो बादल हैं वो काफी ऊंचाई तक हैं। और यहाँ पर जो एक्टिविटी है उसको भी आप देख सकते हैं कि किस तरीके से कश्मीर के ऊपर जबरदस्त एक्टिविटी है, साथ ही साथ लद्दाख के ऊपर जबरदस्त एक्टिविटी है, अक्साई चिन के ऊपर जबरदस्त एक्टिविटी है। और ये एक्टिविटी आने वाले दिनों में पंजाब, हरियाणा के साथ साथ राजस्थान और पश्चिमी उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और हिमाचल तक जाएगी। यानी मौसम एक बड़ी करवट लेने जा रहा है। मौसम एक बड़ी करवट क्यों लेने जा रहा है? क्योंकि वेस्टर्न डिस्टरबेंस जो कि मिडिल ईस्ट में अपना असर दिखा चुका है, कई इलाकों में बारिश दे चुका है। सऊदी अरब के कुछ इलाकों में हम कह सकते हैं बर्फबारी भी हुई है, इस तरीके की खबरें हैं। साथ ही साथ अगर हम ईरान की बात करें, अफगानिस्तान की बात करें तो वहां पर मौसम बदलता हुआ ये Weather सिस्टम अब भारत की तरफ बढ़ रहा है और भारत में दाखिल हो चुका है। अगले 24 से 48 घंटे जबरदस्त होने जा रहे हैं, क्योंकि अगर हम बात करें तो मौसम विभाग ने इसके लिए वार्निंग भी जारी की है। 4 जनवरी, 5 जनवरी और 6 जनवरी की अगर हम बात करें तो लगातार भारी हिमपात होना है हिमालय के क्षेत्र में और उसके बाद एक दूसरा वेस्टर्न डिस्टरबेंस आ रहा है, यानी 4, 5, 6 और उसके आगे एक और वेस्टर्न डिस्टरबेंस जिसका असर 9 तारीख तक रहेगा। यानी एक बड़े इलाके में जबरदस्त तरीके से मौसम बदलने जा रहा है। तो कहां-कहां पर बारिश होने जा रही है, किन-किन इलाकों में जबरदस्त हिमपात होना है या स्नोफॉल होना है जिसकी हम बात कर रहे हैं, तो उसको सबको जानने के लिए आइए देखते हैं न्यूमेरिकल मॉडल क्या कह रहा है, किस तरीके से हवाओं में नमी है, किस तरीके से हवाओं में बर्फबारी देने की क्षमता है। अगर हम उसकी बात करें तो न्यूमेरिकल मॉडल को देखिए। न्यूमेरिकल मॉडल में साफ-साफ दिख रहा है कि कश्मीर के इलाके में जबरदस्त बर्फबारी होनी है। जबरदस्त बर्फबारी की यहाँ पर बात मैं कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो आप मैप देख रहे हैं इसमें येलो कलर का मतलब है कि 1 से 10 मिलीमीटर की बारिश, और जो ग्रीन कलर है, ग्रीन कलर की यहाँ पर जो बात की जा रही है वो हम कह सकते हैं 20 मिलीमीटर से लेकर 4 सेंटीमीटर तक की बारिश, यानी 40 मिलीमीटर तक की बारिश। और जब इसको हम कन्वर्ट करते हैं बर्फ में तो इससे 10 गुना जो है बर्फ हो जाती है, यानी इन इलाकों में भारी हिमपात होना है। और यहाँ पर सिर्फ कश्मीर और लद्दाख में ही नहीं, यहाँ पर हिमाचल की भी बात हो रही है, साथ ही साथ उत्तराखंड की भी बात हो रही है। 4 तारीख की सुबह तक का प्रेडिक्शन है और उसके बाद की अगर हम बात करें 5 तारीख को देखिए किस तरीके से मौसम बदल जाएगा, यानी 4 तारीख की रात को और 5 तारीख की सुबह को हम कह सकते हैं जबरदस्त तरीके से मौसम करवट लेगा। किन किन इलाकों में बारिश होगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर हम बात करें राजस्थान की तो राजस्थान में जैसलमेर, बीकानेर, श्रीगंगानगर, अलवर और जयपुर के साथ साथ जालौर तक के इलाके में बारिश का सिलसिला रहेगा। लेकिन सबसे ज़्यादा बारिश राजस्थान में जैसलमेर के इलाके में होगी। और अगर पहाड़ी इलाकों की बात करें तो पहाड़ी इलाकों में कश्मीर में भारी बर्फबारी का दौर जारी रहेगा। साथ ही साथ यहाँ पर हिमाचल में भारी बर्फबारी का दौर शुरू हो जाएगा। और अगर हम उत्तराखंड की बात करें तो ज़बरदस्त तरीके से कई इलाकों में बारिश होगी और भारी बर्फबारी, भारी हिमपात होने जा रहा है। और साथ ही साथ लद्दाख में तो लगातार तापमान नीचे रहेंगे और घने बादलों के साथ कई जगहों पर बर्फबारी का दौर जारी रहेगा। दिल्ली और आसपास के इलाकों में भी बारिश देखी जाएगी। दिल्ली में हल्की बारिश की संभावना है, साथ ही साथ इसी से लगा हुआ जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश है वहां पर भी बारिश देखी जाएगी। ये पांच तारीख की स्थिति है और छह तारीख को देखिए, छह तारीख को किस तरीके से ये सिस्टम और ज्यादा हम कह सकते हैं जबरदस्त हो रहा है। अब आखिरकार ये सिस्टम जबरदस्त क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अरब सागर से या जो हवाएं आ रही हैं ये गुजरात के ऊपर से होती हुई, राजस्थान के ऊपर से होती हुई दिल्ली तक पहुंच रही हैं। दिल्ली से जाकर ये पंजाब के ऊपर जाकर वेस्टर्न डिस्टरबेंस से मिल रही हैं और यही वजह है, दो हवाओं का टकराव है जिसकी वजह से कश्मीर में भारी से बहुत भारी बारिश होने जा रही है। कश्मीर में छह तारीख और पांच तारीख को भारी हिमपात होना है। साथ ही साथ इसी से लगा हुआ जो हिमाचल का इलाका है वहां पर जबरदस्त बर्फबारी होनी है। और इसी के साथ अगर पंजाब की बात करें तो पंजाब में भारी बारिश यानी मध्यम से लेकर भारी बारिश कई इलाकों में देखी जाएगी और उसी से लगे हुए हरियाणा में जबरदस्त तरीके से मौसम करवट लेगा। दिल्ली और आसपास के इलाकों में रह रहकर बारिश होती रहेगी। अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में एक बड़े इलाके में हल्की हल्की फुहारें पड़ती रहेंगी। साथ ही साथ राजस्थान का इलाका आप देख सकते हैं, चाहे वो जयपुर हो, अलवर हो, सवाई माधोपुर हो या जैसलमेर हो, जालौर हो, उदयपुर हो या हम कह सकते हैं बीकानेर हो, जोधपुर हो, इन सारी जगहों पर बारिश की संभावना है। साथ ही साथ कच्छ के इलाके में भी बारिश रहेगी और यहाँ पर यह सिस्टम आगे बढ़ता हुआ और इसी के साथ नेपाल के एक बड़े इलाके में रह रहकर बारिश होती रहेगी। ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फ गिरेगी, यानी मौसम जबरदस्त तरीके से करवट ले रहा है। सात तारीख की बात कर लेते हैं। सात तारीख को देखिए किस तरीके से एक और वेस्टर्न डिस्टरबेंस पहुंच रहा है, यानी एक और वेस्टर्न डिस्टरबेंस और ये जबरदस्त तरीके से साइक्लोनिक सर्कुलेशन पाकिस्तान के ऊपर से होता हुआ बड़ी ढेर सारी नम हवाएं एक बड़े इलाके में फेंक रहा है और यहाँ पर जो ये साइक्लोनिक सर्कुलेशन है ये पाकिस्तान में जबरदस्त बारिश देगा, यानी पाकिस्तान में कई जगहों पर भारी बारिश होगी। बलूचिस्तान की यहाँ पर बात हो रही है और साथ ही साथ गुजरात में खासतौर पर सौराष्ट्र के इलाके में तेज हवाओं के साथ बारिश और राजस्थान में तेज हवाओं के साथ बारिश। और इसका असर ये रहेगा कि यहाँ दो चीजें आप देख सकते हैं, एक तरफ से अरब सागर से हवाएं आ रही हैं, दूसरी तरफ से अगर हम देखें तो बंगाल की खाड़ी से हवाएं सीधा सीधा मध्य प्रदेश के ऊपर शामिल हो रही हैं और ये जाकर दिल्ली से होती हुई पंजाब तक जा रही हैं और उसके बाद पाकिस्तान में चली जा रही हैं। यहाँ पर जो हवाओं का खेल है वो बड़ा जबरदस्त है और एक Weather सिस्टम यानी एक वेस्टर्न डिस्टरबेंस है जिसका असर है, यानी पहाड़ी इलाकों में रह रहकर बर्फबारी होगी, दिल्ली और आसपास के इलाकों में बारिश होगी, मध्य प्रदेश में झमाझम बारिश होनी है, साथ ही साथ राजस्थान में जबरदस्त बारिश होनी है, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश के इलाकों में जोरदार बारिश का सिलसिला कई इलाकों में देखा जाएगा। सात तारीख की बात हो गई, आठ तारीख की बात करते हैं। आठ तारीख को देखिए किस तरीके से ये सर्कुलेशन और ज़्यादा इंटेंस होता हुआ और इस जो सर्कुलेशन है ज़बरदस्त तरीके से इंटेंस हो रहा है। इसकी वजह से हम कह सकते हैं कि अरब सागर से नम हवाएं इसमें मिल रही हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जो नमी है बंगाल की खाड़ी से भी आ रही है और इसका असर ये होगा कि उत्तर प्रदेश का जो बुंदेलखंड का इलाका है वहाँ पर भारी बारिश कई इलाकों में होगी। चाहे वो प्रयागराज की बात करें वहाँ अच्छी बारिश होनी है, बनारस में अच्छी बारिश होनी है, साथ ही साथ अगर हम अयोध्या की बात करें वहाँ पर बारिश होनी है। और तेज हवाओं के साथ दिल्ली और आसपास के इलाकों में जबरदस्त तरीके से मौसम बदल रहा है, जबरदस्त मौसम बदल रहा है। और यहाँ पर अगर हम राजस्थान की बात करें तो पूरे के पूरे राजस्थान में तेज हवाओं के साथ जबरदस्त बारिश होनी है और यहाँ पर गुजरात में भी जोरदार बारिश का सिलसिला रहेगा तेज हवाओं के साथ। मुंबई में भी हल्की बारिश रहेगी, साथ ही साथ दक्षिण गुजरात और यहाँ पर मध्य प्रदेश के इलाकों की बात करें तो वहाँ पर भी बारिश रहेगी। यानी पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश के इलाकों में जोरदार बारिश का सिलसिला, लेकिन सबसे जबरदस्त बारिश राजस्थान में रहेगी। और आठ तारीख की बात कर लेते हैं, आठ तारीख के दिन की यानी रात की बात और नौ तारीख की, तो ये देखिए ये जो सर्कुलेशन है वो कहीं ना कहीं पंजाब के पास पहुँच रहा है। पंजाब में भारी बारिश होनी है, यानी पंजाब में जो बारिश का सिलसिला शुरू होगा है वो लगातार जारी रहेगा। पंजाब में भारी बारिश, हरियाणा में जबरदस्त बारिश, दिल्ली और आसपास के इलाकों में बारिश, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बारिश, और ये बारिश का सिलसिला हम कह सकते हैं दक्षिण भारत तक जाएगा। यहाँ पर पूर्वी मध्य प्रदेश में बारिश का सिलसिला रहेगा और इसी के साथ पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार के इलाकों में बारिश रहेगी और इसी के साथ उत्तराखंड में जो बर्फबारी का दौर है वो लगातार जारी रहेगा। कश्मीर, हिमाचल और साथ ही साथ उत्तराखंड के इलाकों में बारिश का दौर जारी रहेगा और छत्तीसगढ़ में भी बारिश रहेगी। तो ये एक बड़े इलाके में रह रहकर बारिश होगी। ये देखिए 10 तारीख को भी आप 10 तारीख के लिए देख सकते हैं कश्मीर में भारी बारिश और बर्फबारी का अनुमान है और पंजाब में बारिश का सिलसिला जारी रहेगा, साथ ही साथ तराई के इलाकों में जारी रहेगा। जहां जहां येलो इलाके दिख रहे हैं वहां हल्की बारिश और जहां ग्रीन है वहां मध्यम दर्जे की बारिश और ब्लू है वहां भारी बारिश का अनुमान है। 10 तारीख के बाद अगर हम 11 तारीख की बात करें तो आप देख सकते हैं कश्मीर में रह रहकर बर्फबारी का सिलसिला जारी रहेगा, मैदानी इलाकों में बारिश जारी रहेगी, उड़ीसा के साथ साथ छत्तीसगढ़ और पूर्वी मध्य प्रदेश और इसी के साथ हम कह सकते हैं दक्षिण भारत में तमिलनाडु, आंध्रा और तेलंगाना के इलाकों में भी बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। 12 तारीख की बात कर लें, 12 तारीख को आप देख सकते हैं कि जो बारिश का दौर है वो एक, एक तरीके से पूर्वी भारत में पहुँच जाएगा। पूर्वी भारत के एक बड़े इलाके में अच्छी खासी बारिश देखी जाएगी और हिमालय के क्षेत्र में बर्फबारी का सिलसिला जारी रहेगा और ये कहीं रुक नहीं रहा है। एक और वेस्ट, हम कह सकते हैं वेस्टर्न डिस्टर्बेंस यहाँ पर दाखिल हो रहा है, जिसकी वजह से मैदानी इलाकों में पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और उत्तर प्रदेश के एक बड़े इलाके में, बिहार में भारी बारिश, साथ ही साथ यहाँ पर अगर हम पूर्वोत्तर भारत की बात करें तो जबरदस्त बारिश रहेगी, यानी पहाड़ों पर जोरदार बारिश रहेगी। पहाड़ों की अगर हम बात करें, मैदानों की बात करें, ऐसा लग रहा है जैसे मानसून एक तरीके से वापसी कर रहा हो, यानी जाड़ों में इतनी जबरदस्त बारिश जिसकी उम्मीद नहीं की जा सकती है। यानी अगले पंद्रह दिनों तक झमाझम बारिश और जबरदस्त बर्फबारी का सिलसिला एक बड़े इलाके में देखा जाएगा। तो देखते रहिए Mausam Station, फिर मिलेंगे दोबारा।